वो खड़े हुए थे एंड गाड़ी भाई अपने आप निकल गई बर्फ में, जबकि बर्फ में गाड़ी के ऑलमोस्ट हाफ टायर से थोड़ा कम गाड़ी बर्फ में थी। अगर मैं एबीसी की बात करूं, एक्सेलरेशन, ब्रेक एंड क्लच, क्योंकि मैंने पूरी गाड़ी खुद चलाई है अकेले जाते time regular. Driver comfort zone की अगर मैं बात करूं ना, हाँ साढ़े पाँच सौ, पाँच सौ किलोमीटर चलाने के बाद भाई अब आ जाती है को पैसेंजर और पीछे फैमिली जो बैठी है उसकी बात, तो भाई वो गाड़ी ऑटोमेटिकली साइड होती है। पतले रास्तों पे ये बेनिफिट हुआ, 20-30 की स्पीड से मैं इसको 80-90 पे भी लेके गया हूँ, लो आरपीएम पे भी गाड़ी चढ़ रही है भाई कच्चे रास्ते पे, ये देख रहे हो आप, इंजन के साउंड आ रहा है कि यार ये लोग उठ रही हैं। आप इसको हल्का सा पुश दो, ये ऐसे गोली की तरह निकलती है ना भाई, वहां पे आपको फील आता है कि भैया 203 घोड़े बोल रहे हैं। Hello GK family, welcome back to the new vlog. और भाई तुम्हारा जीके भाई आ गया आज फिर से एक नई वीडियो लेके। अभी आज की जो वीडियो है ना, ये बहुत लोगों को क्वेश्चन आ रहा था कि यार आप ट्रिप पे गाड़ी लेके गए, जैसे कई लोगों को पता है कि मैं गाड़ी ट्रिप पे लेके गया था और मैंने एक ट्रिप में भाई लगभग 1500 से 1600 किलोमीटर गाड़ी चलाई थी नॉन स्टॉप, मतलब कि रेगुलर 3-4 दिन में। ठीक है, मैं यहाँ से हिमाचल गया था, पीछे जो फ्लैग दिख रहा है ये, ये मैं वहीं से लाया था हिमाचल से ही। तो ट्रिप कैसा रहा इसके बारे में, ट्रिप क्या था कैसा था, इसके तो व्लॉग्स अलग से चल ही रहे हैं। अगर आप प्लेलिस्ट में जाओगे आपको एक सिसु तांडी हिमाचल की प्लेलिस्ट मिलेगी जिसमें कुछ एपिसोड्स आ, आ गए हैं और कुछ एपिसोड्स आने वाले हैं। बहुत ही अच्छा ट्रिप है। बहुत लोगों के कमेंट आ रहे थे कि यार एक ना कस्टमर रिव्यू दे दो कि इस गाड़ी को पहाड़ों पे ले जाने का कैसा रहा। प्लस मेरी गाड़ी जो टोटल अब तक चली है वो चली है 3301 किलोमीटर, यानी कि 3301 किलोमीटर, जिसमें से जब मैं ट्रिप से आया था तो कुछ 3000 किलोमीटर के आसपास ही चली थी, और जब मैं गया था तो ये कुछ 1400 किलोमीटर के आसपास थी। एंड उसके बाद आने के बाद मैंने 300 किलोमीटर और गाड़ी चला ली है। तो 3000 किलोमीटर चलाने के बाद गाड़ी का एक्सपीरियंस कैसा रहता है, इसके बारे में बात करते हैं और फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। अब भाई अगर इस गाड़ी की बात करी जाए ना कि आप इसको कैसे टेरेन पे चलाएं, सबसे पहली बात बताता हूँ, अगर आप ये गाड़ी सिर्फ सिटी एरिया में चला रहे हैं, जैसे कि दिल्ली एनसीआर हो गया, या फिर आप मुंबई रहते हैं, या फिर आप बैंगलोर रहते हैं, या फिर आप किसी भी गुजरात कहीं पे भी रहते हैं, इंडिया के कहीं पे भी जहाँ पे मतलब सिटी जैसा एरिया है, और आप ये गाड़ी चला रहे हैं और आप कह रहे हैं ना कि मैं इस गाड़ी को एंजॉय कर रहा हूँ, नहीं, हाँ आप इस गाड़ी का कंफर्ट ज़रूर एंजॉय कर रहे हैं, आप इस गाड़ी की हाईवे पे थोड़ी सी पावर एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन ये बीस्ट, ये जो बेशक आपके पास फोर बाई टू वेरिएंट है, मेरे पास भी फोर बाई टू वेरिएंट है रेयर व्हील ड्राइव, आपके पास अगर ये भी वेरिएंट है ना तो भाई आप इसकी पावर और इसके फन को कर रहे हो मिस। क्यों? क्योंकि भाई ये गाड़ी बनी है टफ टेरेन के लिए। मैं फोर बाई टू व्हीकल लेके पहाड़ों पे गया, मैंने स्टीप चढ़ाई पे चढ़ाई है, आप वीडियोस में देखना। इनिशियल तो चलो पहाड़ों पे नॉर्मल कर्व्स हैं, जब मैं ऊपर होटल पे गया था सिसु में, जागला गाँव में, ठीक है, फार्मर्स होम से, वहाँ पे मैं गया था, वहाँ पे काफ़ी टफ रेन था। उसके बाद भाई मैं टांडी गया, टांडी का रास्ता देखना, मैंने ये गाड़ी स्नो में चलाई, स्नो में थी नहीं रोड पे, स्पेशली हमने स्नो ढूंढ के वहाँ फंसाई गाड़ी। And four by two vehicle से मेरा कोई ऑल टेरेन टायर नहीं है, मेरा नॉर्मल हाईवे टेरेन टायर है, वो भी जो शोरूम से आया था ब्रिजस्टोन का टायर है। इस गाड़ी ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। फंसने के बाद भी ये गाड़ी अपने आप निकली। हाँ, बस धक्का भी नहीं लगाना पड़ा मेरे को। आगे ब्लॉग्स में देखना आपको जो सीरीज आ रही है, अगर आप लेट देख रहे हो तो वो आ चुका एपिसोड, नहीं तो आने वाला होगा। मेरे को गाड़ी में धक्का भी नहीं देना पड़ा था, मैंने बस जो फुटस्टेप है इसका लेफ्ट साइड वाला फुटस्टेप, उस पर एक बंदा खड़ा हुआ था टायर के आगे, because वो टायर हवा में था, तो अगर सपोर्ट ही नहीं मिलेगी तो चलेगा <laughs> कैसे। गाड़ी भाई पूरी टेढ़ी हो चुकी थी, आगे से धंस चुकी थी, पिछला एक टायर टच था और एक टायर हवा में था, तो उसको सपोर्ट देने के लिए दो बंदे खड़े हुए थे मेरे दोस्त, वो खड़े हुए थे एंड गाड़ी भाई अपने आप निकल गई बर्फ में, जबकि बर्फ में गाड़ी के ऑलमोस्ट हाफ टायर से थोड़ा कम गाड़ी बर्फ में थी, इतना डीप था वो। अगर मैं एबीसी की बात करूं, एक्सेलरेशन, ब्रेक एंड क्लच, जैसे एक भाई का हमारे क्वेश्चन आया था कि यार इसका क्लच रिस्पॉन्स, ब्रेक रिस्पॉन्स कैसा रहता है पहाड़ों पे, उसका बताओ, आपने ट्रिप पे भी लिखी गई और वैसे भी चलाई है। जो इसका वेंटिलेटेड डिस्क है ना प्लस एबीएस, अब मैं इसकी ब्रेकिंग ये नहीं कहूंगा कि वो वेंटिलेटेड की वजह से है या चार डिस्क है इसकी वजह से हैवी है, ब्रेक्स बहुत अच्छी हैं गाड़ी के। अगर आप पैनिक ब्रेकिंग भी करते हो, मैंने एक दो जगह पैनिक ब्रेकिंग भी करा था, गाड़ी एक तो हिलती नहीं है, अगर आप एकदम ब्रेक मार रहे हो गाड़ी टेढ़ी मेढ़ी नहीं भागती, गाड़ी स्ट्रेट लाइन में चलती है। प्लस पैनिक ब्रेकिंग के साथ साथ इसकी पार्किंग लाइट्स ऑन हो जाती हैं, that is very good feature, आसपास वालों को थोड़ा पता लग जाता है। एकदम स्पीड ब्रेकर आ गया था तो मुझे करनी पड़ी थी। सेकेंडली, आप इसका एक्सेलरेशन, जैसे नॉर्मल गाड़ी लेके हम किसी स्लोप पे चढ़ते हैं ना तो इंजन का साउंड आता है कि यार हाँ गाड़ी पुश मांग रही है। प्लस अगर आप स्लोप पे बीच पे रुक गए तो फ्रंट व्हील ड्राइव में तो बहुत दिक्कत आती है, गाड़ी पुश मांगती है, कभी कभी स्लिप हो जाती है, नहीं चढ़ पाती है। एक्सयूवी 500 की भी अगर मैं बात करूं, which is a very brilliant vehicle, और अगर एक्सयूवी 700 का भी फ्रंट व्हील ड्राइव की बात करूं, अगर आप इसको किसी स्लोप पे अच्छे से पे चढ़ा के, जहाँ चलो मैं ये कह देता हूँ वहाँ पे टर्मैक रोड नहीं है, कच्चा है, पक्का है, बर्फ की भी हटाते हैं, कीचड़ की भी हटाते हैं, जब मिट्टी वाला एरिया है वहां पे फ्रंट व्हील ड्राइव में स्लिप कर जाएगा, चांसेस है स्लोप पे, बहुत चांसेस है, बहुत लोगों के नहीं चढ़ पाती है, ठीक है, पर्सन टू पर्सन भी वेरी करता है, I agree. लेकिन आपके पास अगर ये गाड़ी है ना, रेयर व्हील ड्राइव का बेनिफिट हो गया भाई, ये गाड़ी नॉर्मल आरपीएम पे चढ़ जाती है। मैनुअल की बात कर रहा हूँ, मेरे पास मैनुअल गियर बॉक्स है। लोग कहते हैं ना ऑटोमेटिक क्यों नहीं लिया, मैनुअल क्यों लिया, ऑटोमेटिक लेना चाहिए था। भाई ऑटोमेटिक ना बैठ जाती है, जब स्लोप पे होते हो ना वो 2000 आरपीएम पे मारती है शिफ्ट और वो बैठ जाती है। अब उसमें मैनुअल ऑप्शन दे रखा होता है, उसमें ट्राई करके लोग चढ़ा सकते हैं, लेकिन उसके भी I don't know शायद कुछ लिमिटेशन होते हैं, 2000 के बाद शिफ्ट होगा या कुछ ऐसा। पर ये गाड़ी अगर मैनुअल में आप चला रहे हो ना भाई, नहीं फंस सकते आप, कहीं भी नहीं फंस सकते। इस गाड़ी को दबाते चले जाओ भाई।
वाकई बहुत ही अच्छी गाड़ी है चलाने के मामले में। पहाड़ों पे ले जाओ, कच्चे में ले जाओ, चढ़ाई पे ले जाओ, स्नो में ले जाओ, इसको रेयर व्हील ड्राइव के साथ सिर्फ स्नो में ले जाओ, अगर आपको ड्राइविंग अच्छी आती है ना आप इसे निकाल लोगे। और अगर रोड पे बहुत हैवी स्नो है तो आपको इसमें वो लगाने पड़ेंगे, व्हील चेन्स लगानी पड़ेंगी, तो ये चल जाएगी। प्लस शायद टायर का भी आपको चेंज करना पड़े। अब अगर बात करते हैं इतने लॉन्ग रूट पे इस गाड़ी का कंफर्ट कैसे रहता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। भाई देखो, मैं बैठा था सिर्फ ड्राइवर सीट पे, क्योंकि मैंने पूरी गाड़ी खुद चलाई है अकेले। जाते टाइम रेगुलर यहाँ से मनाली तक नॉन स्टॉप ड्राइव करा है, आते टाइम भी मनाली से यहाँ तक नॉन स्टॉप ड्राइव करा है, बाकी टांडी वगैरह जहाँ गया मैंने ड्राइव करा है, पर वहाँ छोटा ट्रिप था, रेगुलर इतना लंबा डिस्टेंस नहीं था ना, ब्लॉग्स में पता लगता रहेगा आपको। ड्राइवर कंफर्ट जोन की अगर मैं बात करूँ ना, इसमें जो लंबार सपोर्ट है वो देखो एक्टिव हो ना हो उसका तो, क्योंकि शायद Z2 में नहीं आ रहा है लंबार सपोर्ट, बाकी व्हीकल्स में बाकी ऑप्शंस में आपको मिल जाते हैं, अलग-अलग गाड़ियों में भी नहीं होता है कईयों में लंबार सपोर्ट। मैं अगर स्कॉर्पियन की बात करूँ तो भाई इसका कंफर्ट जोन काफ़ी अच्छा है ड्राइविंग सिटिंग का। आ, मेरा जो पोस्चर है I am six feet, तो उसके हिसाब से मैं थोड़ा सीट बैक करके भी चलाता हूँ, थोड़ा रिलैक्स में, मैं ऐसे चढ़ के गाड़ी नहीं चलाई जाती है भाई स्टीयरिंग के ऊपर, तो मेरे को कहीं कोई थकान नहीं हुई। हाँ, साढ़े पाँच सौ, पाँच सौ किलोमीटर चलाने के बाद भाई नेक पेन ज़रूर हुआ था, वो होगा क्योंकि अब रेगुलर बैठे हुए हैं तो वो थोड़ा सा तो आपको पेन आएगा, but back pain, foot pain, leg pain कहीं पे भी नहीं था। छोटी गाड़ी में सबसे ज़्यादा इशू क्या होता है, जो नीची गाड़ियाँ होती हैं, कि आपका जो लेफ्ट लेग है क्लच की वजह से पेन करने लग जाता है, थाई या नी में आपको पेन होता है। इस गाड़ी में ऐसा कुछ भी नहीं था भाई, मैंने जाम में चला ली, खूब चला ली, कोई फर्क नहीं पड़ता, इसका सिटिंग पोस्चर कह लो या कुछ भी कह लो, लेकिन इस गाड़ी में लॉन्ग रूट पे आपको थकान नहीं हो सकती। ये तो हो गई मेन ड्राइवर की बात। अब आ जाती है को पैसेंजर और पीछे फैमिली जो बैठी है उसकी बात। आगे अगर ट्रिप में देखा हो तो नीरज बैठा हुआ था mostly time, Bhanu early morning बैठा था पर मोस्टली नीरज बैठा था। उस बंदे का जो रिस्पॉन्स रहा है ना मेरे को कि रियली उसने कैमरे पे भी बोला, वैसे भी उसका कंफर्ट बहुत अच्छा था कि उसको कहीं पे भी थकान नहीं हुई। कह रहा नॉर्मली हमने ढाई सौ तीन सौ किलोमीटर बिना ब्रेक के गाड़ी खींची थी, उसमें तीन सौ साढ़े तीन सौ किलोमीटर नॉन स्टॉप गाड़ी खींची थी हमने, कि ब्रेक ही रोकी नहीं थी गाड़ी, कहीं रेड लाइट भी नहीं थी और हमने रोकी भी नहीं थी। कह रहा भाई ऐसा फील नहीं हो रहा कि हम इतने किलोमीटर चल के आ गए। तो यार अगर आपकी गाड़ी में कोई बंदा ऐसे बैठ के बोल रहा है कि भाई गाड़ी में फील नहीं हुआ, हम इतने किलोमीटर चल भी लिए, तो भाई इसका मतलब समझ लो कंफर्ट गाड़ी का बहुत ज़बरदस्त है। अब अगर मैं बात करूं पीछे वाली सीट की बात, जहां भानु बैठा हुआ था, ही वॉज लाइक कि भाई वो थोड़ी देर आगे भी आया था एंड वो पीछे जिस तरीके से बैठा है ना, ही वॉज लाइक कि भाई इतनी कंफर्टेबल गाड़ी मैंने नहीं देखी। कह रहा है मैं बहुत गाड़ियों में बैठा हूँ, तो उसका रिस्पॉन्स था कि भाई मैं फॉर्च्यूनर में भी बैठा हूँ एंड फॉर्च्यूनर भी इतनी कंफर्टेबल नहीं है। ठीक है, अब इस बात को कंपटीशन में मत ले जाना, ये कैसे बोल दिया। इट इज़ ट्रू, बहुत लोग कहते हैं कि फॉर्च्यूनर बैठने के मामले में कंफर्टेबल नहीं है, इवन जो ओन करते हैं वही बोल देते हैं। यानी कई लोगों को पता भी है कि फॉर्च्यूनर का कंफर्ट थोड़ा सा लेस है। जो, जो एंडेवर में बैठे हैं उनको तो ये बात बहुत अच्छे से पता होगी कि एंडेवर का कंफर्ट और फॉर्च्यूनर के कंफर्ट में बहुत फर्क है यार, बहुत ज्यादा फर्क है। इस गाड़ी का कंफर्ट बैक सीट का बहुत अच्छा है। जिस तरीके से वो बैठा हुआ था आराम से, सीट भी उसने थोड़ी सी टिल्ट कर रखी थी, कह रहा है मस्त फील आ रही है, और आगे से ज़्यादा कंफर्टेबल सीट पीछे की है, ऐसा उसने बोला था because मैं पर्सनली पीछे नहीं बैठता। मैं बैठता हूँ तो ड्राइवर सीट पे ही बैठता हूँ मोस्टली क्योंकि मैं ही चलाता हूँ। कमांडिंग पोजीशन अब जहाँ तक बात आती है इस फ्रेज की कमांडिंग पोजीशन तो भाई हाँ इस गाड़ी की कमांडिंग पोजीशन है। आप जब रोड पे चलते हो, आपको पूरा बोनट दिखता है, सब गाड़ियों की छतें दिखती हैं। प्लस अगर आप रोड पे चल रहे हो, सिंगल वे, सिंगल लेन का रोड है और सामने से कोई गाड़ी आ रही है तो भाई वो गाड़ी ऑटोमेटिकली साइड होती है। इस गाड़ी की चौड़ाई देख के, डिपर देख के या कुछ भी कह लो। आगे अगर आपके आए कोई कार चल रही है, आप उसको एक डिपर दोगे तो वो साइड देती है। जब तक वो कोई जिद्दी या अक्खड़ ड्राइवर नहीं है, समझदार बंदा है तो वो आपको साइड देगा। इस गाड़ी का मुझे पतले रस्तों पे ये बेनिफिट हुआ कि इस गाड़ी का मुझे कॉन्फिडेंस हुआ था स्लोप पे कि यार मैं अगर इसको हल्का सा पुश दे रहा हूँ तो ये चलेगी। प्लस अगर मेरे पास ओवरटेक करने में गैप थोड़ा कम है, मेरे को पिछली गाड़ी में इतना कॉन्फिडेंस नहीं होता था कि ये उड़ उठ जाएगी इतनी गैप में या फिर उठने के बाद क्या ये रुक जाएगी, नहीं होता था, आज भी नहीं है उस गाड़ी पे। लेकिन इसका कॉन्फिडेंस है कि मैं इसको हल्का सा अगर एक्स्ट्रा पुश दूंगा ना भाई, ये गोली की तरह उठ के चलेगी। प्लस मैं इसको हल्की सी ब्रेकिंग दूंगा भाई, ये वहीं के वहीं रुक भी जाएगी विदाउट एनी स्किड। इस गाड़ी पे कॉन्फिडेंस है, ये मैं एक्सपीरियंस के साथ बोल रहा हूँ, इसको चलाने के बाद, ऐसी हवाबाजी में नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने ये चीज़ें करी हैं ट्रिप में। मैंने इसको एकदम चालीस बीस तीस की स्पीड से मैं इसको अस्सी नब्बे पे भी लेके गया ओवरटेकिंग पे, और वापस फटाफट से तीस पे भी लाया हूँ एकदम पैनिक ब्रेकिंग के साथ। तो भाई इस गाड़ी ने साथ दिया है, ये आपको मतलब कि कॉन्फिडेंस देती है कि भैया तुम भगा लो मैं जम जाऊंगी। वो एक रील चलती है ना कि यार ये गाड़ी जरा कॉन्फिडेंस देती है कि तुम मुझे कहीं फंसा दो, बस पंजा दो और मैं निकल लूंगी। तो भाई ये वो गाड़ी है, आप इसको कहीं भी लेके कूद सकते हो, किसी भी टेरेन पे लेके चले जाओ, कुछ फर्क नहीं पड़ता, कितनी चढ़ाई पे लेके निकल जाओ। मैंने इतने कच्चे रस्तों, इतने पतले रस्तों पे गाड़ी चलाई है जहाँ पे सिर्फ ये एक गाड़ी निकल सकती थी, दूसरी गाड़ी की जगह नहीं थी, साइड में खाई थी, इस तरफ पहाड़ था, और भाई बहुत अच्छा रिस्पॉन्स। प्लस स्लोप, टर्निंग पे भी स्लोप, और इस गाड़ी ने धोखा नहीं दिया। ये गाड़ी भाई चली हल्के हल्के पुश पे, बिल्कुल मिनिमम आरपीएम पे ये गाड़ी चल जाती थी क्रॉल कर करके। अब अगर मैं इसको रेस देता तो ये तेज भी चल सकती थी, ये मतलब नहीं है कि मैं क्रॉल इसलिए कर रहा था कि स्लिप मार रही थी, नहीं, ऐसा कोई पर्पज नहीं है, गाड़ी भागती। लेकिन लो आरपीएम पे भी गाड़ी चढ़ रही है भाई कच्चे रास्ते पे, ये देख रहे हो आप। सिर्फ फोर बाई फोर भी व्हीकल नहीं है मेरा, four by two rear wheel drive है। तो गाड़ी का इस मामले में रिस्पॉन्स काफ़ी ही ज़्यादा अच्छा है। अब जो बात करते हैं इसका क्लच डीप है क्या है, नहीं भाई क्लच इसका नॉर्मल है, ऐसा कुछ फर्क नहीं है, स्मूथ है क्लच इसका काफ़ी स्मूथ है। अगर मैं टाटा ही गाड़ियों से कंपेयर करूं तो इसका क्लच काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, ब्रेकिंग भी काफ़ी अच्छी है, एंड एक्सेलरेशन तो भाई गजब है। मतलब खुले रोड पे भाई इसके 200 घोड़े ना, लिटरली 203 घोड़े इसके फील होते हैं। मेरे पास पेट्रोल मैनुअल है, जिन लोगों को नहीं पता है, 203 घोड़े भाई जब आप किसी को ओवरटेक कर रहे हो ना भाई, वो फील होती है चीज़। प्लस अगर आप स्लोप पे हो, आपको दिख रहा है आपकी आसपास की गाड़ियाँ इंजन के साउंड आ रहा है कि यार ये लोग उठ रही हैं, आप इसको हल्का सा पुश दो, ये ऐसे गोली की तरह निकलती है ना भाई, वहाँ पे आपको फील आता है कि भैया 203 घोड़े बोल रहे हैं। पीछे वाला बंदा जब मेरे को हॉर्न देता था ना पहाड़ पे कि यार ओवरटेक करना है, हॉर्न देता था, तो मैं पता है अगर हाँ कोई ऐसी कंडीशन थी तो मैं ब्रेक मार के उसे निकलने देता था, लेकिन जब दिख रहा ना कि मजे ले रहा है तो मैं ब्रेक की जगह हल्का सा एक्सेलेटर देता था, वो हॉर्न देता रह जाता था और मैं निकल जाता था। यहाँ पे फील होते हैं भाई इस गाड़ी की पावर। प्लस इस गाड़ी का रिस्पॉन्स टाइमिंग बहुत अच्छा है एक्सेलरेशन के साथ, जो आपको क्लच एक्सेलरेट करते ही जो रिस्पॉन्स मिलता है जिसके आपके साथ, वो बहुत अच्छा है। सेकेंडली मुझे जो बेनिफिट हुआ, आप दूसरे गियर पे हो, तीसरे पे हो, चौथे पे हो, पांचवें पे हो या छठे पे हो, भाई इसका पिकअप गजब है। आप पांचवें पे इसका पंजा दबा लो ये तब भी उठती है, आप दूसरे पे इसका पंजा दबा लो ये तब भी उठती है, एक पे भी उठती है लेकिन एक पे लॉन्ग नहीं लेके जाते ना। गड्ढों में अगर इस गाड़ी के रिस्पॉन्स की बात करूं तो भाई जो पुरानी स्कॉर्पियो में आप ऐसे झूलते थे, आप इस गाड़ी में बिल्कुल भी नहीं झूलते हो, तो that is a very big plus point की कंफर्टेबिलिटी यहीं से नोटिस होती है कि इस गाड़ी में अगर आप गड्ढों पे झूल नहीं रहे हो। हिमाचल के गड्ढों वाले रोड में पीछे ही नीरज बैठ के सो रहा था, अर्ली मॉर्निंग लेट के सो रहा था एंड उसको फील नहीं हो रहा था। एंड उसने बोला पंद्रह मिनट के नैप के बाद कि भाई बहुत अच्छी नींद आ गई, तूने बहुत अच्छे से ड्राइव करी, थैंक यू. अब मुझे पता था कि रोड तो गड्ढे वाली थी, ये सोया कैसे? तो इससे क्या पता लगता है कि भैया गाड़ी काफ़ी अच्छी है। हाँ कुछ स्मूथ मैंने भी चलाई, नो डाउट, मैंने ये भी नहीं कि कूदम का वो करा, नहीं, काफ़ी प्यार से चलाई, लेकिन गड्ढे बहुत ज़्यादा थे उस रोड पे। इसका फील ये होता है कि भाई गाड़ी स्मूथ बहुत चलती है। अब इस गाड़ी के मामले में भाई बहुत सारी चीज़ें अलग-अलग वीडियोस में आते रहेंगे। एक छोटा सा रिस्पॉन्स बनाया था 3000 किलोमीटर का, एक और वीडियो ले आएंगे। अगर आपके क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट में। इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Hope you like this video. अगर अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना एंड कमेंट करके जरूर बताना आपके अगले क्वेश्चंस। अब मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay with your family, be with your family and peace.